Hi everyone, this is Swati, your English educator from Magnet Brains. हम पढ़ रहे हैं टेंसेस, राइट? और वो भी बिना टेंशन के। हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस समझ लिया है, इंट्रोडक्शन टू टेंसेस भी हो गया है, जहां हमने समझा है कि टेंसेस होते क्या हैं और वर्ब्स का किस तरीके से आप इनमें यूज़ करते हो, वर्ब्स का रोल क्या होता है बेसिकली, ठीक है, ये सब हम देख चुके हैं। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Present Continuous Tense. तो हम क्या-क्या समझेंगे इसमें कि ये टेंस होता क्या है, उसके बाद ये टेंस यूज कहाँ होता है और इसका स्ट्रक्चर कहाँ होता है, फॉलोड बाय सम एक्सरसाइजेस, ताकि हमारे फंडे क्लियर हो जाएं। Okay, so let's begin guys. अभी मैं क्या कर रही हूँ, मैं आपसे बात कर रही हूँ, है ना? और क्या मैं आपसे हमेशा मतलब सालों तक बात करती रहूँगी? नहीं, ये एक टेम्पररी एक्शन है जो अभी हो रहा है, है ना? ये एक टेम्पररी एक्शन है जो कि अभी हो रहा है। जैसे कि आम, बारिश हो रही है, बारिश अभी हो रही है, बारिश सालों तक कंटिन्यूसली होती नहीं रहेगी, बारिश अभी हो रही है। वह गाना गा रहा है, मैं सो रही हूँ। ये सारे जो सेंटेंसेस हैं ये एक टेम्पररी एक्शन को बताते हैं, ठीक है। सो Present Continuous Tense की जब हम बात करते हैं तो हमें ये वाला पार्ट देखना है। क्या होता है, कोई भी सेंटेंस जो यूजुअली रहा है, रही है, रहे हैं से कंप्लीट होता है, एंड होता है, उन्हें हम बोलते हैं Continuous Tense। Continuous Tense को हम प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर मैं लिख रही हूं वह खेल रहा है, ठीक है, मतलब एक एक्शन है, क्या कर रहा है वो, वो खेल रहा है, तो एक एक्शन है जो अभी हो रहा है, ये एक टेम्पररी एक्शन है। अगर मैंने बोला मैं भाग रही हूं, अगेन ये भी एक ऐसा एक्शन है जो कि अभी हो रहा है, मैं हमेशा भागने नहीं वाली हूँ। तो जो आपके जो Continuous Tense होते हैं ना, ये उसके जो है इंडिकेटिव वर्ड्स होते हैं। इंडिकेटिव वर्ड्स मतलब वो वर्ड्स जो ये बताते हैं कि आपका टेंस कौन सा है। जैसे हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात की थी, जब हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस की बात करी थी तब हमने क्या देखा था, मैं यहाँ पे लिखती हूँ सिंपल प्रेजेंट टेंस, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट टेंस में हमने ये देखा था, सिंपल प्रेजेंट टेंस में हमने ये देखा था, जब कोई चीज ऑलमोस्ट परमानेंट होती है, जब कोई चीज ऑलमोस्ट परमानेंट होती है या एक फैक्ट होता है जो कभी चेंज हो ही नहीं सकता, ठीक है, या कोई डेफिनेशन होती है अगेन जो कभी चेंज नहीं हो सकती, ओके, या कोई हैबिट होती है जो कि ऑलमोस्ट, हैबिट का मतलब क्या है कि हम उसको यूजुअली करते रहते हैं, तो वो भी एक परमानेंट केस में आती है, ठीक है, ऑलमोस्ट परमानेंट। जैसे कि मैं रोज स्कूल जाता हूँ, मैं रोज स्कूल जाता हूँ। ये क्या है? ये मेरी एक रोज की, रोज का काम है ये मेरा, ऑलमोस्ट ये मेरी हैबिट तो नहीं कहेंगे, लेकिन ये एक परमानेंट एक्शन है जो मैं करती हूँ। तो मैं रोज स्कूल जाता हूँ, मैं रोज खाना खाती हूँ, मैं रोज अपनी मॉम से आधे घंटे बात करती हूँ, मैं अपने ग्रैंड पेरेंट्स के साथ समय स्पेंड करती हूँ। तो यहाँ पे जो आपका जो इंडिकेशन है ना वो है ता ती ते, ठीक है। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, जैसे कि मान लो जब मैं बात कर रही हूँ कोई परमानेंट की चीज की, तो जैसे कि मैं इस घर में रहती हूँ, मैं इस घर में रहती हूँ, तो मैं बोलूंगी I live in this house. मैं इस घर में रहती हूँ, ये एक परमानेंट एक्शन है, ऑलमोस्ट परमानेंट एक्शन है, मैं रोज घर नहीं बदलती। तो मैं इसमें कभी भी यहाँ पे, अभी तो इस सेंटेंस को याद रखो, जब हम Present Continuous, um, समझेंगे तब हम वापस इस सेंटेंस पे आएंगे, ठीक है। So let's go back guys. जब कोई सेंटेंस हम रहा है, रही है, रहे हैं से खत्म करते हैं तो यूजुअली वो हमें ये बताते हैं कि हम Present Continuous की बात कर रहे हैं, ऐसी कोई चीज जो इस वक्त प्रेजेंट में हो रही है, समझे? ऐसी कोई चीज जो इस वक्त प्रेजेंट में हो रही है। अब यहाँ पे देखो, प्रेजेंट प्रोग्रेसिव को Present Continuous usually defines an act, कोई भी एक्ट, कोई भी काम that is going on at the time of speaking. जब मैं बात कर रही हूँ, जब मैं तुम्हें बता रही हूँ, उस वक्त मैं क्या काम कर रही हूँ। जैसे कि मैं पढ़ा रही हूँ, तुम पढ़ रहे हो, तो ये क्या हो रहा है, जब मैं बात कर रही हूँ तब ये एक्शंस चल रहे हैं, ओके। अब यहाँ पे एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि I am teaching, मैं पढ़ा रही हूँ, you are listening, तुम सुन रहे हो, they are enjoying the picnic. इस वक्त जैसे मान लो आपके फ्रेंड्स कुछ हैं, वो लोग पिकनिक एंजॉय कर रहे हैं, तो आप क्या बोलोगे, अरे वो लोग तो पिकनिक एंजॉय कर रहे हैं। I am watching a movie, तुम क्या कर रहे हो इस वक्त, तुम एक मूवी देख रहे हो। My parents are coming today, अरे मेरे पेरेंट्स आज आ रहे हैं। इस वाले सेंटेंस को समझना पड़ेगा, इस वक्त तो नहीं हो रहा है, लेकिन हमने फिर भी बोला कि आईएनजी यूज होगा, तो हम इस चीज को बहुत अच्छे से समझेंगे। लेकिन बिफोर we go ahead सबसे पहले हमको ये समझना है इसका स्ट्रक्चर कैसे बनता है। टेंस की अगर बात करें तो हमें ये देखना है उसका स्ट्रक्चर कैसे बनता है, ठीक है। तो अब हम पहले स्टार्ट करेंगे स्ट्रक्चर की बात। तो स्ट्रक्चर की बात जब हम कर रहे हैं, ओके, मैंने बोला I am singing I am singing a song. इसका हिंदी में मतलब क्या होगा? मैं एक गाना गा रही हूँ। I am singing a song, मैं एक गाना गा रही हूँ। मैं किसकी बात कर रही हूँ? सब्जेक्ट कौन है? कौन है जो गाना गा रहा है? आई। ठीक है, तो ये क्या हो गया? ये हो गया है मेरा सब्जेक्ट। ठीक है, अब क्या काम हो रहा है यहाँ पे देखा जाए तो ये हो रहा है गाना। गाना मतलब होता है सिंग। हमने यहाँ पे क्या किया है, हमने वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में, ये वर्ब का रूट फॉर्म है, सिंग, सैंग और संग, ये होते हैं वर्ब के three forms, V one, V two और वी थ्री। तो मैंने यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिया और उसमें क्या ऐड कर दिया है, I N G. I N G वो वर्ड है जो आपको ये बताता है कि अगर वर्ब में I N G added है, आप कंटिन्यूस की ही बात कर रहे हो। मतलब आंख बंद करके अगर कोई सेंटेंसेस आते हैं ना कि आप ये बताओ कि ये कौन सा टेंस होगा, तो आप ये देखो कि वर्ब में I N G लगा है क्या। अगर वर्ब में I N G लगा है मतलब वो Continuous Tense है। फिर आप देखो कि हेल्पिंग वर्ब है या नहीं है। ठीक है, हेल्पिंग वर्ब मतलब पास्ट का है या प्रेजेंट का है। तो हमें ये समझ में आ गया। दूसरी चीज हमने देखी, यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं एक हेल्पिंग वर्ब। तो जब हम Present Continuous Tense की बात करते हैं तो या तो आता है इज, या तो आता है एम, या तो आता है आर। ठीक है, इज लगता है ही, शी और इट और कोई भी चीज जो कि सिंगुलर होती है। एम सिर्फ और सिर्फ आई के साथ लगता है और कभी किसी के साथ नहीं लगता। यू लगता है सारे प्लूरल के साथ और यू के साथ, क्योंकि यू को हम प्लूरल की तरह ट्रीट करते हैं। ठीक है, और बाकी आपका रेस्ट ऑफ द सेंटेंस। तो अगर इस चीज को हम समझें तो हमारा स्ट्रक्चर कैसे बनता है, सब्जेक्ट प्लस इज या एम या आर प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिसमें हम I N G add कर देते हैं और आपका बाकी का सेंटेंस। ठीक है, अब ये देखो, सो, जब हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये हो गया आपका सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद आता है इज या एम या आर, क्योंकि हम प्रेजेंट की बात कर रहे हैं। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ जाएगा जिसमें आप ऐड कर दोगे I N G, क्योंकि यही बताता है कि हम Continuous Tense की बात कर रहे हैं। उसके बाद आपका रेस्ट ऑफ द सेंटेंस। कुछ एग्जाम्पल्स के साथ हम इस स्ट्रक्चर को समझेंगे। पहला है he is writing a letter, मतलब वह एक खत लिख रहा है। ठीक है, सब्जेक्ट प्लस, अब सब्जेक्ट जो है वो कैसा है, वो सिंगुलर है। सब्जेक्ट मेरा कैसा है, सिंगुलर है। तो मैं कैसे बनाती हूँ, आई के साथ हमेशा आता है I am, you के साथ क्या आता है, you are, he is, she is, It is, we are, they are. ठीक है, तो हमारे पास क्या है? ही। ही के साथ हम हमेशा क्या यूज करते हैं? ही सिंगुलर है इसीलिए हम यूज करते हैं इज। तो ही इज, काम कौन सा हो रहा है? काम हो रहा है लिखने का। तो राइट जो होता है ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है। हमने राइट में, अब मुझे यहाँ पे स्पेलिंग देखो, मुझे इसमें I N G add करना है। कोई भी वर्ड जो लास्ट में ई से स्टार्ट होता है उसका ई अपन रिमूव करेंगे और I N G add कर देंगे। तो हमने लिखा he is writing a letter. Spellings कैसे बनाते हैं ये मैं आपको एक बार और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी। आई के साथ क्या आता है? आई के साथ आता है एम। सो I am, कौन सा काम हो रहा है? खाने का काम हो रहा है, ईटिंग। तो सिंपल ईट पहला फॉर्म है वर्ब का, तो हमने इसमें I N G simply add कर दिया। Okay, so I am eating और योर ऑब्जेक्ट और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस। अब दे क्या है? दे प्लूरल है, तो प्लूरल के साथ हम क्या यूज करते हैं? आर। दे आर स्लीपिंग। तो कौन सा काम हो रहा है यहाँ पे? सोने का काम हो रहा है। स्लीप में बस आप I N G add कर दोगे, दैट्स इट। ठीक है, तो ये होता है बेसिक स्ट्रक्चर। तो बेसिक स्ट्रक्चर में हमने क्या समझा? जब हमें Present Continuous Tense की बात करनी होती है तो हमें ये देखना होता है, हम बात कर रहे हैं कोई ऐसी चीज की जो इस वक्त हो रही है, या कोई भी सेंटेंस जिसमें लास्ट में ना रहा है, रही है, रहे हैं, ये सुनाई देता है ना, वो होता है हमारा Continuous Tense। अब इसका स्ट्रक्चर समझेंगे और बाद में देखेंगे कहाँ कहाँ यूज होता है। स्ट्रक्चर सिर्फ इतना है कि आप जिसकी बात कर रहे हो, मतलब आपका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के साथ आपको हमेशा ऐड करना पड़ेगा आपका हेल्पिंग वर्ब, क्योंकि हम Continuous Tense की बात कर रहे हैं, बिना हेल्पिंग वर्ब के इसका काम नहीं चलता। ओके, हेल्पिंग वर्ब कौन से? इज, एम, आर। किसके फॉर्म है ये? बी के फॉर्म है। ठीक है, किसके फॉर्म है ये? बी के फॉर्म है। तो सब्जेक्ट के बाद आ जाएगा इज, एम, आर, इस तरीके, सॉरी, आई के साथ एम, यू और प्लूरल के साथ आर और ही, she, it और किसी भी सिंगुलर के साथ आ जाएगा इज। उसके बाद आएगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिसमें हम ऐड करेंगे I N G और उसके बाद आएगा आपका बाकी का सेंटेंस। अब आपको Present Continuous Tense में दो ही चीजें याद रखनी है। जैसे कोई भी सेंटेंस पढ़ो, वर्ब अगर आईएनजी फॉर्म में तो तुरंत समझ में आ जाएगा वो कंटिन्यूअस है, और अगर हेल्पिंग वर्ब को देखो कि वो प्रेजेंट के हेल्पिंग वर्ब है, इज, एम, आर, तो हो गया आपका Present Continuous Tense। अब इसको समझने के लिए हम कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे।
I am writing articles on different topics. मैं अलग-अलग टॉपिक्स पे आर्टिकल्स लिख रहा हूँ। रहा हूँ मतलब अभी कर रहा हूँ। कैसे पता चला मुझे? देखो सबसे पहले तो ये तुम्हारा सब्जेक्ट है आई। आई के बाद क्या तुमने हेल्पिंग वर्ब यूज किया है? हाँ यूज किया है। कौन सा? एम। और जो वर्ब है क्या उसमें आईएनजी फॉर्म भी है? एग्जैक्टली, तो ये हो गया सिंपल Present Continuous Tense. ठीक है, I am writing और ये बाकी का आपका sentence. Similarly he is reading, subject plus helping verb plus verb का फर्स्ट फॉर्म जिसमें हमने आईएनजी ऐड किया है and rest of the sentence क्या हो गया ये? सब्जेक्ट प्लस आपका हेल्पिंग वर्ब प्लस आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिसमें आपने आईएनजी ऐड किया है प्लस आपका ऑब्जेक्ट। ये है हमारा Present Continuous Tense का स्ट्रक्चर। अब देखते हैं, they are playing football now. वो अभी फुटबॉल खेल रहे हैं। कौन सा वर्ड बता रहा है अभी खेल रहे हैं? Now. They are playing football now. They हमारा है एक प्लूरल सब्जेक्ट, बहुत सारे लोग खेल रहे हैं, तो दे के साथ क्या आता है? दे के साथ आता है आर। और क्या वर्ब में आईएनजी लगा है? एग्जैक्टली, तो ये हो गया हमारा Present Continuous Tense. She is drinking coffee, इसका मतलब वह अभी कॉफी पी रही है। तो एक काम है जो इस वक्त हो रहा है। She singular है, उसके साथ हमने अपना सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब लगाया जो कि है इज, और अपना जो मेन वर्ब है उसके फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड कर दिया, मतलब हो गया ड्रिंक का बन गया drinking. He is going to the library, वो इस वक्त लाइब्रेरी जा रहा है, वह लाइब्रेरी जा रहा है। ही के साथ लगा दिया हमने इज, और गो जो हमारा मेन वर्ब है उसमें हमने लगा दिया आईएनजी, तो बन गया गोइंग, और ये बन गया हमारा सिंपल कंटिन्यूअस टेंस का perfect structure. We are coming for shopping in this market, हम इस मार्केट में शॉपिंग के लिए आ रहे हैं, तो हम के साथ लग गया आर और कमिंग हो गया हमारा सिंपल प्रेजेंट टेंस में वर्ब में ING form, simple present continuous form. We are watching a movie in this cineplex, हम इस सिनेप्लेक्स में एक मूवी देख रहे हैं, हम इस सिनेप्लेक्स में एक मूवी देख रहे हैं। इस वक्त देख रहे हो ना, तो हम के साथ लग जाएगा, वी के साथ आ गया आर, और वॉच का क्या बन जाएगा? वॉचिंग। ठीक है, and the last sentence, you are shopping in that market, तुम उस मार्केट में शॉपिंग कर रहे हो, तो यू के साथ सिंगुलर है लेकिन हम उसको प्लूरल की तरह ट्रीट करते हैं और यू के साथ आ जाएगा आर, शॉप। अब देखो ये जो वर्ड है शॉप, शॉप मतलब होता है खरीदारी, लेकिन जब मुझे इसका आईएनजी फॉर्म बनाना है तब मैंने इसके जो लास्ट वाला जो लेटर है इसको डबल कर दिया और उसके बाद आईएनजी लगाया है।
ठीक है, तो कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं, तो आपको स्पेलिंग्स कैसे फॉर्म करना है वो तो मैं एक बार बता दूंगी, लेकिन स्पेलिंग्स का बहुत ध्यान रखना वरना मार्क्स कट जाएंगे। So these were the examples. अब हम ये देखते हैं कि अगर मान लो मुझे नेगेटिव बनाना है तो नेगेटिव स्ट्रक्चर मैं यहाँ समझाती हूँ। ठीक है, जैसे मैंने बोला I am writing, I am writing a letter, मतलब मैं एक लेटर लिख रही हूँ, मैं एक लेटर लिख रही हूँ। सब्जेक्ट क्या है? ये है मेरा सब्जेक्ट, ये है मेरा हेल्पिंग वर्ब, ये है मेरा मेन वर्ब जिसमें मैंने आईएनजी ऐड किया हुआ है, और ये है मेरा ऑब्जेक्ट। ठीक है, मैं क्या लिख रही हूँ? मैं एक लेटर लिख रही हूँ। अब मैं लेटर नहीं लिख रही हूँ तो मैं इसे कैसे कहूंगी? मैं लेटर नहीं लिख रही हूँ, तो ये हो जाएगा I am, बस हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में एक सिंपल सा छोटा सा not add करना है। I am not, बाकी सब वैसे का वैसे ही। I am not writing a letter. ठीक है, I am not writing a letter, that's it. अगर आई की जगह यू होता तो क्या हो जाता? यू के साथ हो जाता you are not writing a letter. अगर ही होता तो he is not writing a letter. ठीक है, अगर शी होता तो, तो she is not writing a letter. It, it के साथ भी सेम होता, it is not writing a letter. अगर हम बात करते हैं वी की या हम बात करें दे की, तो इन दोनों के साथ आएगा आर और नॉट राइटिंग अ लेटर। ठीक है, आपको याद है हमने कॉन्ट्रैक्शंस किए थे प्रोनाउंस में। कॉन्ट्रैक्शंस मतलब क्या होता है? जैसे मैंने कहा यू आर नॉट, तो आर नॉट की जगह मैं बोलूंगी आरंट। ठीक है, तो जैसे मुझे बोलना है एम नॉट, तो इसका कॉन्ट्रैक्शन होता है ain't, A I N T, I ain't writing a letter. Are not का simple R N apostrophe T, aren't writing a letter. Is not का क्या हो जाएगा? इज एन टी। नॉट को कैसे लिखते हैं? नॉट को लिखते हैं ऐसे, बाकी वैसे का वैसे ही रहता है। ठीक है, सिमिलरली आर नॉट बता दिया, इज नॉट बता दिया, एंट बता दिया, तो I ain't writing a letter, you aren't writing a letter, she isn't writing a letter. Aren't, isn't और एंट। ठीक है, तो ये होते हैं हमारे, इस तरीके से हम नेगेटिव सेंटेंसेस बनाते हैं। अब अगर इसके स्ट्रक्चर को समझे तो स्ट्रक्चर सिंपल है, सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद लगा दिया हमने नॉट और बाकी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिसमें आईएनजी फॉर्म होगा और बाकी का सेंटेंस वैसे का वैसे ही। मतलब सिंपल सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब के बाद बस लगा देना नॉट। ठीक है, अब इसमें डज नॉट, डू नॉट कुछ नहीं आता, इसमें सिंपली नॉट आता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी एक हेल्पिंग वर्ब है।
I am not teaching, you are not listening, they are not enjoying the picnic, I am not watching a movie. तो यहाँ पे क्या हुआ, I am not, verb का फर्स्ट फॉर्म में I N G form हो गया, I am not watching and a movie. ठीक है, तो इस स्ट्रक्चर में परफेक्टली बैठ रहा है, गुड। अब हम इसमें देखेंगे जब हमें क्वेश्चन स्टेटमेंट्स बनाने, अब जब मुझे क्वेश्चन स्टेटमेंट्स बनाने हैं तब मैं कैसे करूंगी वो देखते हैं। मैंने बोला he is drinking, he is drinking coffee, वह कॉफी पी रहा है, वह कॉफी पी रहा है। नेगेटिव सेंटेंस बताओ जल्दी से क्या होगा। नेगेटिव सेंटेंस में बस इसके बाद लगा दो नॉट, क्या हो गया ये, he is not drinking coffee, है ना, simple, he is not drinking coffee. अब मुझे यहाँ पे अगर क्वेश्चन बनाना है तो हम एक काम करते हैं, इस सेंटेंस को अभी हटाते हैं, ठीक है, सब हट गया, हाँ चलो कोई दिक्कत नहीं है। He is drinking coffee, okay. अब अगर मुझे इसको बताना है क्या वह क्वेश्चन, क्या वह कॉफी पी रहा है, क्या वह कॉफी पी रहा है, तो बस हेल्पिंग वर्ब है ना, इसको लेके जाओ और यहां चिपका दो, बस इतना ही करना है। क्वेश्चन क्या हो जाएगा, is he drinking coffee. Very simple, कुछ नहीं करना है और। इज ही ड्रिंकिंग कॉफी और फुल स्टॉप की जगह लग जाएगा क्वेश्चन मार्क। अगर इसी की जगह होता आर, यू आर, मान लो यहाँ पे ही इज की जगह मैंने लिखा होता यू आर ड्रिंकिंग कॉफी, तो ये क्या बन जाता, are you drinking coffee, are you drinking coffee question mark. अगर यहीं पे आई एम ड्रिंकिंग कॉफी होता तो क्वेश्चन में बन जाता एम आई ड्रिंकिंग कॉफी, ठीक है। तो जब मुझे क्वेश्चन बनाना है तो सिर्फ मुझे जो मेरा हेल्पिंग वर्ब है ना उसको सबसे आगे लेके आ जाऊंगी मैं, बाकी पूरा सेंटेंस वैसे का वैसे ही रहेगा। इसका स्ट्रक्चर समझ लेते हैं। इज एम आर सबसे पहले जो आपका हेल्पिंग वर्ब है, उसके बाद आप लिखोगे अपना सब्जेक्ट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिसमें I N G आ जाएगा और बाकी पूरा का पूरा सेंटेंस वैसे का वैसा। Am I teaching, remember the sentence I am teaching. Question क्या हो गया, एम आई टीचिंग, क्या मैं पढ़ा रही हूँ। Are you listening to my story, क्या तुम मेरी स्टोरी सुन रहे हो। Are they enjoying the picnic, क्या वो लोग पिकनिक एंजॉय कर रहे हैं। Am I not watching a movie, क्या मैं मूवी नहीं देख रही हूँ। अब ये क्या है, इंटरोनेगेटिव। इंटरोनेगेटिव बनाने के लिए क्या है, एम आई, आई के बाद लगा दो नॉट और बाकी पूरा सेंटेंस वैसे का वैसा। क्या मैं नहीं देख रही हूँ, क्या मैं नहीं देख रही हूँ।
क्या तुम नहीं सुन रहे हो? तो देखो जैसे हम बोलते हैं ना एग्जैक्टली वैसा ही है। क्या वह इंजॉय नहीं कर रहे हैं या क्या वो इंजॉय कर रहे हैं? तो ये अपन ने समझ लिया नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और अफर्मेटिव मतलब पॉजिटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है। अब जो हमें देखना है वो है कि हम इस सबको एक बार समझ लेते हैं। I am speaking to you, you are reading this, she, he या it is not staying in London, negative sentence हो गया, हमने अपने हेल्पिंग वर्ब के बाद लगा दिया है not. We, they are not playing football, ठीक है, ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया। और जब हम क्वेश्चन की बात करते हैं हेल्पिंग वर्ब आगे लग जाएगा, is he watching TV, are they waiting for John, ठीक है। अब यहाँ पे सिर्फ एग्जाम्पल के लिए, ताकि एक बार में नटशेल में सब समझ में आ जाए, पॉजिटिव सेंटेंस, नेगेटिव सेंटेंस और इंटरोगेटिव। अफर्मेटिव का मतलब होता है पॉजिटिव, ठीक है, अफर्मेटिव का मतलब होता है positive. I am going, I am not going, am I going, question, ठीक है। You are going, you are not going, are you going. तो यहाँ पे देखो हमने आर नॉट को क्या किया, आरंट लिखा है। ही, शी और it is going, he, she और it isn't going, is not को क्या लिख दिया, isn't. Is he, she और it going, ठीक है। तो यहाँ पे ये हम इसमें ऑब्लिक लगा देते हैं। अब है वी आर गोइंग, नेगेटिव क्या हो जाएगा, we aren't going, we are not going. Interrogative हो जाएगा are we going, you are going, तुम जा रहे हो, यू आर नॉट गोइंग, तुम नहीं जा रहे हो, क्या तुम जा रहे हो, are you going. They are going, negative, they are not going और they aren't going, are they going, ठीक है। आई होप दिस क्लैरिफाइड। अब जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है वो ये समझना है कि हम इसको यूज कहाँ करते हैं। पहली चीज हम समझ चुके हैं कि जब आपका कोई भी एक्शन जो होता है वो प-, मतलब यू नो इस वक्त चल रहा है तब हम यूज करते हैं। To express an action in progress at the time of speaking, जब मैं बात कर रही हूँ उस वक्त हो रहा है, जैसे कि I am working at the moment. At the moment का मतलब इस मोमेंट, इस क्षण मैं काम कर रही हूँ। Please call back as we are eating dinner now. आपको कोई फोन आया, आप लोग खाना खा रहे हो, तो आपने क्या बोला, अरे अभी हम खाना खा रहे हैं, आप बाद में कॉल करना, अभी हम खाना खा रहे हैं, please call back, we are eating dinner now, ठीक है, we are eating dinner now. Julie is sleeping, Julie सो रही है, इज स्लीपिंग इस वक्त सो रही है। You are using the internet, तुम इंटरनेट यूज कर रहे हो। यू आर यूजिंग मतलब तुम इस मोमेंट जब मैं बात कर रही हूँ तब इंटरनेट यूज कर रहे हो।
You are studying English grammar, और आप लोग क्या पढ़ रहे हो? आप लोग English Grammar पढ़ रहे हो इस वक्त। ओके, तो ये हमने बता दिया जब कोई काम जिस वक्त हम बात कर रहे हैं उस वक्त हो रहा हो। दूसरा है changes taking place now during this period of time और a trend, Insta and FB reels. तो ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है। तो बेसिकली जो चीज़ें अभी हो रही हैं, जैसे चीज़ें बदल रही हैं, जैसे कि एफबी पे और इंस्टाग्राम पे आजकल रील्स का बहुत फैशन चल रहा है, आजकल रील्स की बहुत डिमांड बढ़ रही है, आजकल ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो रही है, कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। ये सब क्या है? ये एक ट्रेंड है, ये एक ट्रेंड है जो कि you know कभी नीचे जाता है कभी ऊपर जाता है, लेकिन ये मैं बात कर रही हूँ मेरे आसपास जो चल रहा है, एक चेंज जो हो रहा है। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं। Insta and FB reels are becoming very popular these days. Insta and FB reels are becoming very popular these days. The number of corona cases are increasing rapidly. जो नंबर ऑफ कोरोना केसेस हैं वो इस वक्त बहुत ज्यादा जल्दी बढ़ रहे हैं, रहे हैं इस वक्त एज I am talking नहीं, लेकिन हम एक पीरियड की बात करें जिसमें वो बढ़ते जा रहे हैं। Scientist say that the earth is getting warmer. Scientist बोल रहे हैं कि अर्थ का टेम्परेचर बढ़ रहा है। अब जैसे मैं बात कर रही हूँ, ये एक प्रोसेस है जो बढ़ता जा रहा है, एक ट्रेंड है जो साइंटिस्ट बोल रहे हैं ये बढ़ता जा रहा है, इस मोमेंट भी बढ़ रहा है, आने वाले मोमेंट में भी बढ़ रहा है और इसके पहले भी बढ़ रहा था। ठीक है, थर्ड, हम Present Continuous Tense कहाँ यूज करते हैं? जब हम बता रहे हैं when describing something you are in the process of doing. जैसे मान लो आप हैरी पॉटर पढ़ रहे हो या आप कोई बहुत इंटरेस्टिंग सी बुक पढ़ रहे हो, तो क्या इस वक्त पढ़ रहे हो, दो तीन दिन लगेंगे ना खत्म होने में, लेकिन आप क्या बोलोगे, ए पता है मैं हैरी पॉटर पढ़ रही हूँ। या आप बोलोगे मैं ना क्रिकेट की कोचिंग ले रहा हूँ, ले रहा हूँ। तुम्हारी क्रिकेट की कोचिंग जो है वो कम से कम एक पीरियड तक चलने वाली है, लेकिन तुम क्या बोलोगे, मैंने, मैं ले रहा हूँ। Okay, I am studying to become a doctor, मैं डॉक्टर बनने के लिए पढ़ाई कर रहा हूँ। तो क्या डॉक्टर बनने की पढ़ाई एक दिन ही होती है या इस वक्त ही होगी? नहीं, पूरे पांच साल लगते हैं, लेकिन प्रोसेस तो कंटिन्यू है ना, प्रोसेस तो कंटिन्यू चल रहा है। तो I am studying to become a doctor, I am not study to become a dentist. जैसे ये क्या हो गया, जब हम नेगेटिव सेंटेंस की बात कर रहे हैं कि मैं डेंटिस्ट बनने के लिए पढ़ाई नहीं कर रहा हूं, तो ये जो मेरा प्रोसेस है मैं कुछ और कर रहा हूं। I am the read, I am reading the book Tom Sawyer, तो मैं एक बुक पढ़ रहा हूँ टॉम सॉयर, ठीक है। तो यहाँ पे भी जैसे कुछ भी बोल सकते हो आप इसमें, जैसे कि मैं आजकल गिटार क्लासेस ले रहा हूँ, तो ये जो तुम्हारा एक्शन है ना, ये ये एक परमानेंट एक्शन नहीं है, ये एक टेम्पररी एक्शन है। मतलब आप गिटार सीख रहे हो, एक टाइम आएगा जब आपका गिटार क्लासेस खत्म हो जाएगा, तो इसीलिए हम इसमें लास्ट में हमारे इसमें क्या आ रहा है, रहा है या रहा हूं, तो इसीलिए हम यूज करेंगे Present Continuous Tense, ठीक है। अब to indicate that something will और will not happen in the near future, मतलब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि अरे तुम मुझे दे दो, मैं पार्सल दे दूंगा, कल मैं उनसे मिल रहा हूं, मैं कल मैं उनसे मिलूंगा की जगह मैं तो उनसे मिल रहा हूं। हम ऐसे बहुत बात करते हैं जब हम एक फ्यूचर चीज की बात कर रहे हैं जिसमें बहुत ही नियर फ्यूचर की बात कर रहे हैं, मतलब जैसे कल की बात करो या you know परसों की बात करो या फिर आने वाले हफ्ते की बात करो, जिसमें चीज हो सकती है नहीं हो सकती। जैसे I am meeting some friends after work, अरे मम्मा आज मैं ना लेट आऊंगी, मैं खा-, अपने काम के बाद ना कुछ फ्रेंड्स से मिल रही हूँ, मैं अपने काम के बाद कुछ फ्रेंड्स से मिल रही हूँ। अब मैं ये भी कह सकती हूँ उसको कि मैं अपने फ्रेंड्स से मिलने जाऊंगी, या मैं ये कह रही हूँ मैं मिल रही हूँ, मतलब I am sure कि मैं अपने फ्रेंड्स से मिल रही हूँ। I am not going to the party tonight, मैं आज पार्टी में नहीं जा रही हूँ। काम इस वक्त नहीं हो रहा है लेकिन एक फिक्स टाइम की बात हो रही है जिसमें आपका कोई एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव है। To indicate that something will or will not happen in the near future, will or will not happen. मैं पार्टी में नहीं जा रही हूँ, मैं पार्टी में जा रही हूँ, तो ये क्या है, नियर फ्यूचर में या तो हो रहा है या तो नहीं हो रहा है। We are watching the Super Bowl tonight, अरे आज शाम को तो हम वो मूवी देख रहे हैं, आज शाम को तो हम वो सीरियल देख रहे हैं, सुपर बोल देख रहे हैं, तो देख रहे हैं बोलेंगे, बोला मैंने, क्या बोला मैंने, देखेंगे नहीं बोला, क्योंकि हम वो चीज you know, अ, बस होने ही वाली है। आप फ्यूचर टेंस में भी इसको बोल सकते हो कि आज शाम को हम वो देखेंगे, लेकिन जब आप नॉर्मली बात करते हो तो हम ऐसे भी बोल सकते हैं इसको कि अरे आज शाम को तो हम वो देख रहे हैं ना, आज शाम को तो हम मॉल जा रहे हैं। Do we talk like that? नहीं आज शाम को मैं नहीं आ सकता, आज तो मम्मी के साथ मॉल जा रहा हूँ, जा रहा हूँ। They are running in the race later today, अरे वो लोग आज शाम को जो रेस होने वाली है ना उसमें रेसिंग करने वाले हैं। Is he visiting his parents next weekend? क्या वो अपने पेरेंट्स से मिलने जा रहा है अगले weekend? Isn't he coming with us tonight? क्या वो हमारे साथ नहीं आ रहा है आज रात? क्या आज रात वो हमारे साथ नहीं आ रहा है? तो just understand the sentence, last में क्या सुनाई दे रहा है, रहा है, रही है, है ना, और बस सेंटेंस को, जो आपको सेंटेंस का स्ट्रक्चर पता है Present Continuous Tense का, बस उस हिसाब से फॉर्म करना है, ठीक है। तो आई के साथ क्या आया है, एम, वी के साथ आया है आर, दे के साथ भी आया है आर, और आपके सारे जो, आ, मेन वर्ब्स हैं उसमें आ गया है I N G, that's it, ठीक है।
अब टेम्पररी एक्टिविटीज, जैसे कि Akash is learning to play piano, ठीक है, आकाश पियानो सीख रहा है, आकाश सीख रहा है, ये एक एक्टिविटी है जो खत्म हो जाएगी, परमानेंट एक्टिविटी नहीं कि बस जिंदगी भर सीखता ही रहेगा। My sister staying with us for a couple of weeks, मेरी जो बहन है वो हमारे साथ रह रही है कुछ दिनों के लिए, तो ये भी एक परमानेंट एक्शन नहीं है, एक टेम्पररी एक्शन है, बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। अब जब हम बताते हैं, जब हमें ना बहुत गुस्सा आ रहा है, बहुत इरिटेशन हो रहा है, अरे वो कॉन्स्टेंटली बोले जा रही है या वो चुप ही नहीं हो रही है, यार वो लोग जो है तब से जो है वो लोग, अ, कोई कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो वहाँ आवाज़ किए जा रहे हैं, तो हम जब इसमें आवाज़ किए जा रहे हैं, वह बोले जा रही है, या वो तो सोए जा रहा है, सोए जा रहा है, मैं तब से बोल रहा हूँ काम करना है, तो she is always coming to work late, वो हमेशा वर्क में लेट ही आ रही है। मतलब यहाँ तुम अनॉयड हो, यहाँ तुम इरिटेटेड हो, तुम कंप्लेन कर रहे हो, वो हमेशा वर्क में लेट ही आ रही है। She is constantly talking, I wish she would shut up, मतलब वो कंटिन्यूसली बोले ही जा रही है, वो चुप क्यों नहीं हो रही है। I don't like them because they are always complaining, मैं उन्हें पसंद नहीं करता, क्यों? क्योंकि वो हमेशा कंप्लेनिंग करते रहते हैं, वो लोग हमेशा कंप्लेन ही करते रहते हैं, ठीक है। And next is to refer to a definite plan in future. अगर आपके फ्यूचर में कोई एक पर्टिकुलर प्लान है, डेफिनेट है वो, जैसे कि she is buying a car next week, confirm है, अरे वो अगले हफ्ते कार खरीद रही है। They are shifting next month, वो लोग अगले हफ्ते, अगले महीने जो है घर शिफ्ट कर रहे हैं। I am getting a transfer this week, मेरा इस वीक ट्रांसफर हो रहा है। तो यहाँ पे भी आप सेंटेंस सुनो किस तरीके से साउंड कर रहा है, मैं शिफ्ट कर रही हूँ, मैं अगले हफ्ते। तो जब आपके पास फ्यूचर में एक पर्टिकुलर टाइम पे एक फिक्स्ड चीज है तो आप उसको इस तरीके से भी कह सकते हो और आप Present Continuous Tense को यूज करोगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे एग्जाम्पल्स देखते हैं। Please wait for a moment, Shyam is talking to Mary. एक मिनट वेट करो, श्याम मैरी से बात कर रहा है इस वक्त। We are late, he will be waiting for us at the restaurant now. अरे हम लेट हो गए, वो हमारे लिए इस वक्त रेस्टोरेंट में वेट कर रहा है। He is waiting, he will be. अच्छा यहाँ हमने क्या लिखा है, he will be waiting for us, ठीक है। हम इसमें सिंपली लिख सकते हैं he is waiting. अब है mom I am playing football, मम्मा मैं फुटबॉल खेल रहा हूँ। Are they still living here, क्या वो अभी भी यहीं रह रहे हैं। She is having her breakfast now, वो इस वक्त अपना ब्रेकफास्ट कर रही है। I am planning to meet the director tonight, मैं सोच रहा हूँ कि आज रात को मैं डायरेक्टर से मिल लूँ, मतलब मैं सोच रहा हूँ, मैं प्लान कर रहा हूँ। Okay, Now guys, अब हमें एक चीज समझनी है कि हम कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जिन्हें हम Present Continuous Tense में यूज नहीं करते। And if you remember, verbs में हमने पढ़े थे डायनेमिक वर्ड्स और स्टेटिव वर्ब्स। डायनेमिक और स्टेटिव वर्ड्स जो होते हैं, वर्ब जो होते हैं, जो क्रिया होती है, जो आप काम कर रहे हो, जिसमें कुछ में तो एक्शन होता है, लाइक जैसे को आप मार रहे हो, रन कर रहे हो, स्किप कर रहे हो, लेकिन कुछ में एक्शन नहीं होता है, जैसे कि सोच रहे हो, ठीक है, आप फील कर रहे हो, आप कुछ स्मेल कर रहे हो, कुछ देख रहे हो, इसमें कोई एक्शन नहीं हो रहा है। तो ये जो वर्ड्स होते हैं जिसमें एक्शन नहीं हो रहा है लेकिन कुछ काम हो रहा है, उन्हें हम कहते हैं स्टेटिव वर्ब्स। इसका बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी दिया हुआ है, वीडियो बन चुका है, आप चाहो तो उसको जाके देख सकते हो, ठीक है। तो verbs expressing feelings and emotions like respect, love. तो जो भी वर्ड्स होते हैं जो आपको फीलिंग्स और इमोशंस बताते हैं, जैसे कि आई रिस्पेक्ट यू, इसमें मैं कुछ कर नहीं रही हूँ, मतलब मैं कोई एक्शन नहीं कर रही हूँ, but there is a thing that I am doing, I am respecting you, ठीक है। तो यहाँ पे रिस्पेक्ट में I N G नहीं लगेगा, I respect you, sorry I am respecting you is wrong. Verbs of certain activities and mental states like think, suppose, know. I think you are good, I am thinking you are good is wrong. I suppose we should meet. हाँ, मुझे लगता है हमें मिलना चाहिए। I am supposing wrong. I know her, मैं उसे जानता हूँ। I am knowing her wrong. We, verbs of senses, जब मैं बात करती हूँ hear, see, smell, taste, I am tasting it, नहीं, I like this taste amazing, इसका स्वाद बहुत अच्छा है। This is tasting good, wrong. अगर आप टेस्टिंग बोलोगे तो उसका मतलब हो जाता है आप उसको चख के देख रहे हो, लेकिन उसका बिल्कुल ये मतलब नहीं होगा कि इसका स्वाद अच्छा है। Verbs showing possession like own और belong. I have a house, I have a car. We will never say I am having a house or I am having a car or this is belonging to me. This belongs to me. I own a car. I am owning a car is wrong. Other verbs like seem, appear, measure. ठीक है, please measure this. ठीक है, I am like यहाँ पे जब आप you seem sad, तुम दुखी लग रहे हो, you seem sad और you appear sad, लेकिन you are seeming sad, you are appearing sad will be absolutely wrong. तो ये है हमारे स्टेटिव वर्ब्स जो हम Present Continuous Tense में यूज नहीं करते हैं, ठीक है। अब हमारे पास एक छोटी सी एक्सरसाइज है Present Continuous Tense की, वो हम क्विकली देख लेते हैं and then we are done with this. Use the present continuous form, ठीक है, of the verb in brackets. अगर पॉसिबल हो तो कॉन्ट्रैक्शंस यूज करने हैं। You dash use my mobile phone, तुम मेरा मोबाइल फोन यूज कर रहे हो। प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, इसका मतलब हमें पता है स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस आपका हेल्पिंग वर्ब जो कि होता है।
इज या एम या आर प्लस आपका वर्ब में फर्स्ट फॉर्म जिसमें आ जाएगा आईएनजी प्लस आपका ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट नहीं है तो जो भी सेंटेंस में दिया हुआ है वो, ठीक है। तो ये आ गया यू। यू के साथ क्या आता है हमेशा हेल्पिंग वर्ब, यू के साथ आता है आर, और वर्ब क्या है हमारा मेन वर्ब है यूज। यूज का लास्ट वर्ड है ई, तो हम ई को हटा के सिर्फ आईएनजी कर देंगे, तो ये आ जाएगा you are using my mobile phone. My dad dash wash his car, मेरे dad dash wash his car. अब my dad एक सिंगुलर आदमी की बात कर रहे हैं हम, तो आ जाएगा इज, ठीक है, और वॉश का आईएनजी फॉर्म क्या हो जाएगा, is washing. My dad is washing his car, वो अपनी कार धो रहे हैं। It dash not rain today, अब ये एक नेगेटिव सेंटेंस है। इट के साथ हम क्या यूज करते हैं, इट के साथ हम यूज करते हैं हमेशा इज और नॉट, तो ये हमारा नॉट आ जाएगा हेल्पिंग वर्ब के बाद। मेन वर्ब क्या है, रेन, तो रेन का क्या हो जाएगा, raining. It is not raining today, ठीक है। Next is who dash she chat to now, वो किससे बात कर रही है, हु, अब यहाँ पे क्वेश्चन बनाना है, is she chatting to now, who is she chatting to now. So ये रहे हमारे आंसर्स। अब एक और क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन के आंसर्स आप लोग दोगे, ठीक है। तो what dash you do at the moment, तुम इस मोमेंट पे क्या कर रहे हो। We dash sit on the car, हम ट्रेन में बैठे हुए हैं, बैठ मतलब हम ट्रेन में बैठ रहे हैं। The students dash lunch in the canteen, students canteen में लंच ले रहे हैं या खा रहे हैं। Are you making dinner, yes I, आपको आंसर बताना है, ठीक है। So pause the video, write the answers and now I am going to show you the answers. So ये हो जाएगा what are you doing at the moment, यहाँ क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन मार्क लास्ट में आएगा। What are you doing at the moment, we are sitting on the train, in the train नहीं बोलते, ऑन द ट्रेन बोलते हैं, ठीक है। The students are having lunch in the canteen. अब यहाँ पे मैंने हैविंग क्यों बोला है, हैव का तो मैंने अभी बताया था आईएनजी यूज नहीं करते। जब आप एग्जैक्टली उस मोमेंट की बात कर रहे हो और आप ये बोल रहे हो, इधर पे हैविंग का मतलब आपकी बिलोंगिंग नहीं है, पोजीशन नहीं है, इधर पे हैविंग का मतलब है ईटिंग, तो यहाँ पे आप यूज कर सकते हो। Are you making dinner, yes I am. So that's it and here we are done with Present continuous tense. Now guys, of course, as you can see on the screen, next video is on present perfect tense. तो अगर आपको Present Continuous Tense में कोई भी डाउट्स हैं तो आप मुझे बता देना, because once we are done with the tenses, हर पर्टिकुलर टेंस की एक्सरसाइजेस लेने वाली हूँ मैं इंडिविजुअली क्लास वाइज, जिसमें obviously there will be a snapshot of the entire thing कि आपको थोड़ा सा जो है एक बेसिक स्ट्रक्चर वापस एक्सप्लेन करूँगी। तो अगर आपके कोई भी डाउट्स होते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, तो हम उसको फटाफट कर लेंगे, ठीक है। I will see you soon in my next video where we are going to do present perfect tense. Take care and bye bye.